हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। स्वागत है आप सबका Shivkrupa Classes पर। मैं महेश कुमार वर्मा आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये वीडियो हमारा यूपीपीएससी यानी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग समीक्षा अधिकारी व सहायक समीक्षा अधिकारी का टेस्ट सीरीज नंबर 25 है, जिसमें हम लोग करंट अफेयर्स के महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि यहाँ से हमारे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। दोस्तों, अब आप लोगों की वैकेंसी आने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, इसलिए तैयारी को लेकर डीमोटिवेट बिल्कुल भी नहीं रहना। जितना दोस्तों आवश्यकता हमें अपने नोटिफिकेशन यानी इसकी वैकेंसी आने का है, उससे ज़्यादा ज़रूरी दोस्तों कहीं आप लोगों की एक अच्छी प्रिपरेशन होने की है। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग टेस्ट सीरीज नंबर 25 को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है, भारत का बावनवां बाघ अभ्यारण्य घोषित किया गया है। भारत का बावनवां बाघ अभ्यारण्य घोषित किया गया है। ए नंबर है Srivilliputhur Meghamalai tiger reserve Tamil Nadu, B number है रामगढ़ विषधारी बाघ अभ्यारण्य राजस्थान, सी नंबर है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान और डी नंबर है कॉर्बेट नेशनल पार्क उत्तराखंड। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों, भारत का बावनवां बाघ अभ्यारण्य घोषित किया गया है रामगढ़ विषधारी बाघ अभ्यारण्य राजस्थान को, यानी विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो को। दो नंबर क्वेश्चन है हमारा, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में किस देश ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में किस देश ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? ए नंबर है स्वीडन, बी है आइसलैंड, सी है नॉर्वे और डी नंबर है डेनमार्क। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में शीर्ष स्थान पर नॉर्वे देश रहा है। कौन सा? नॉर्वे, यानी विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। थोड़ा और इसके बारे में बात करेंगे दोस्तों, ताकि यहाँ से संबंधित हमारे कोई भी क्वेश्चंस गलत ना हो। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ये हमारा इंपॉर्टेंट फैक्ट है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 से। दोस्तों पढ़ते हैं इसको हम लोग। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 जारी किया गया है, जो 180 देशों और क्षेत्रों में पत्रकारिता की स्थिति का आकलन करता है। टोटल कितने देश शामिल हैं दोस्तों? 180। ये पहला क्वेश्चन बन गया है यहाँ से हमारा। आगे देखेंगे, इस सूचकांक में भारत की रैंकिंग पिछले साल के 142वें स्थान से गिरकर 150वें स्थान पर आई है। यानी दोस्तों विश्व प्रेस विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत का स्थान दोस्तों 8 अंक फिसल गया है। पिछले साल दोस्तों 2021 में इसका स्थान 142वां था, जो अब 150वें स्थान पर हो गया। कौन से स्थान पर? 150वें स्थान पर। नेक्स्ट देखेंगे, इस सूचकांक में नॉर्वे प्रथम, कौन सा दोस्तों? नॉर्वे प्रथम, डेनमार्क दूसरा, स्वीडन तीसरा, इस्टोनिया चौथा और फिनलैंड पांचवा स्थान रहा। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में उत्तर कोरिया 180 देशों की सूची में सबसे निचले स्थान पर रहा। उम्मीद करते हैं दोस्तों पूरा क्वेश्चन आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। टोटल कितने देश हैं विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में? तो 180 होंगे। सबसे प्रथम स्थान दोस्तों स्वीडन नॉर्वे का रहा, दूसरा डेनमार्क, तीसरा स्वीडन, चौथा एस्टोनिया और पांचवा फिनलैंड। भारत का स्थान एक सौ पचासवां, आठ अंक आठ अंक फिसल गया है। और 180 में सबसे लास्ट कौन रहा है? तो रहा है दोस्तों उत्तर कोरिया, यानी 180 देशों की सूची में 180वें स्थान पर ही ये रहा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीन को। क्वेश्चन नंबर तीन, छब्बीसवां संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन, छब्बीसवां संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन का आयोजन किया गया। कहाँ पे किया गया? लोकेशन हमें बताना है। ए नंबर है पेरिस फ्रांस में, बी नंबर है न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका में, सी नंबर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में और डी नंबर है ग्लासगो यूके में। दोस्तों छब्बीसवां संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन जलवायु सम्मेलन जो मनाया गया वो इकतीस अक्टूबर से तेरह नवंबर 2021 को मनाया गया। अब हमें बताना दोस्तों कि इसका आयोजन कहाँ किया गया, तो हमारा सही आंसर होगा ग्लासगो यूके में, यानी विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे four number question, Times World University ranking 2022 के अनुसार, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं दोस्तों। टाइम्स वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 के अनुसार भारत का सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय हमें बताना है। ए नंबर है इलाहाबाद विश्वविद्यालय इलाहाबाद यानी प्रयागराज, बी नंबर है नालंदा विश्वविद्यालय पटना, सी नंबर है जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी यानी जे एन यू नई दिल्ली और डी नंबर है भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु। तो हमारा सही आंसर क्या होगा दोस्तों? टाइम्स वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 के अनुसार भारत का सबसे विश्वविद्यालय रहा है भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु का, यानी विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। थोड़ा सा इसके बारे में और जानेंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट फैक्ट, ताकि कहीं से भी हमारा क्वेश्चन गलत ना हो। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, टाइम्स वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में शामिल भारतीय संस्थानों की संख्या टोटल कितनी थी? इकहत्तर थी, जिसमें प्रथम स्थान आया हुआ है भारत में भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु का। आगे देखते हैं दोस्तों, टाइम्स वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में विश्व का, भारत का तो हो गया दोस्तों, विश्व का सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय यूके को घोषित किया गया है। किसे? ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय यूके को। नेक्स्ट देखेंगे फाइव नंबर क्वेश्चन, किस देश में जनवरी 2022 में प्रथम योग महोत्सव का आयोजन किया गया? किस देश में जनवरी 2022 में प्रथम योग महोत्सव का आयोजन किया गया? ए नंबर दक्षिण अफ्रीका, बी है इटली, सी है सऊदी अरब, डी है रूस। तो हमारा यहाँ सही आंसर बनेगा दोस्तों सऊदी अरब, यानी विकल्प नंबर सी सऊदी अरब। नेक्स्ट देखेंगे six number question, UNESCO. UNESCO आप लोग जानते हैं दोस्तों, बार बार सुनते चले आए हैं। यूनेस्को द्वारा भारत की किस विरासत को दिसंबर 2021 में मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में शामिल किया गया? थोड़ा सा पहले हम लोग यूनेस्को के बारे में चर्चा करेंगे। यूनेस्को आप लोग जानते हैं दोस्तों, United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, Hindi में बोल सकते हैं संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन, जिसका मुख्यालय फ्रांस की राजधानी पेरिस में है। अब हमें इसका आंसर करना है दोस्तों कि 2021 में मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सूची में किसे शामिल किया गया? तो हमारा आंसर बनेगा दुर्गा पूजा को, यानी विकल्प नंबर बी। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन को। सुशासन दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है, कब मनाया जाता है ये हमें बताना है। सेवन नंबर क्वेश्चन में सुशासन दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो हमारा सही आंसर बनेगा दोस्तों 25 दिसंबर को, यानी विकल्प number B. Very important question है दोस्तों। नेक्स्ट देखेंगे एट नंबर क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा यानी यूएनओ यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन वर्ष 2024 को घोषित किया है किस रूप में, ये हमें बताना है। ए नंबर है पक्षियों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, बी नंबर है घोड़ों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, सी नंबर है ऊंटों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष और डी नंबर है जंगली हिरणों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष। तो हमारा सही आंसर बनेगा दोस्तों ऊंटों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, ऊंटों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष यानी विकल्प नंबर सी। नेक्स्ट देखेंगे नाइन नंबर क्वेश्चन, वह प्रथम ब्रिक्स देश, ब्रिक्स के बारे में आप लोग सुनते चले हैं दोस्तों, पूछा गया है वह प्रथम ब्रिक्स देश जिसने high ambition coalition for nature and people यानी एच ए सी की सदस्यता ग्रहण किया। तो सबसे पहले हम लोग ब्रिक्स के बारे में बात करेंगे दोस्तों। ब्रिक्स मतलब पांच, यहाँ आपको वर्ड सब अक्षर दिए गए हैं, यानी इसमें दोस्तों टोटल पांच देश हैं। कौन कौन से? बी से आपका ब्राजील बन जाएगा, आर से रूस बन जाएगा, आई से इंडिया यानी भारत बनेगा, सी से चाइना बनेगा और एस से साउथ अफ्रीका बनेगा। ये पांच देश हैं दोस्तों जो ब्रिक्स में शामिल हैं। अब पूछा गया है इसमें से कौन सा देश high ambition coalition for nature and people यानी एच ए सी की सदस्यता ग्रहण किया है? तो हमारा सही आंसर बनेगा दोस्तों भारत, यानी विकल्प नंबर सी। थोड़ा और इसके महत्वपूर्ण फैक्ट के बारे में जानेंगे ताकि यहाँ से आने वाले कोई भी क्वेश्चन दोस्तों हमसे मिस ना हो।
ध्यान से देखेंगे दोस्तों, एचएसी यह एक अंतर सरकारी समूह है जो प्रकृति और लोगों के लिए एक वैश्विक समझौते का समर्थन करता है, जो कि प्रजातियों के तीव्र, ये क्षरण लिखा हुआ दोस्तों थोड़ा सा मिसप्रिंट है, जो कि प्रजातियों के तीव्र क्षरण को रोक सकता है और महत्वपूर्ण पारिस्थितिक तंत्र की रक्षा करने में सहायक होता है। इसका अध्यक्ष ब्रिटेन है। इसे वर्ष 2019 में कोस्टारिका, फ्रांस और ब्रिटेन द्वारा लॉन्च किया गया। नेक्स्ट देखेंगे दस नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर दस हमारे सामने है। क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किसे हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद पर चुना गया? आप लोग जानते हैं दोस्तों, हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद का निर्वाचन हुआ है, चुनाव हुआ है। तो हमें बताना दोस्तों किसका हुआ है। ए नंबर है पी चिदम्बरम, बी है आनंद सिंह शर्मा, सी नंबर है शशि थरूर और डी नंबर है मल्लिकार्जुन खड़गे। तो हमारा सही आंसर बनेगा दोस्तों भारतीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को जो दोस्तों जो निर्वाचित प्रेसिडेंट यानी अध्यक्ष हुए हैं वो दोस्तों मल्लिकार्जुन खड़गे जी को चुना गया है, यानी विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे चैनल Shivkrupa Classes को इसी तरह के वीडियोस के लिए। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर अलेवन को। अलेवन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, पहले फायर पार्क का उद्घाटन किया गया। लोकेशन हमें बताना है कि भारत में किस राज्य में पहले फायर पार्क का उद्घाटन किया गया। ए नंबर है मणिपुर, बी है आंध्र प्रदेश, सी ओडिशा और डी है तमिलनाडु। तो हमारा सही आंसर बनेगा दोस्तों ओडिशा, यानी विकल्प नंबर सी। दोस्तों ओडिशा राज्य में पहले फायर पार्क का उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट देखेंगे ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन, भारत विदेशी मुद्रा भंडार धारक सूची में किस स्थान पर है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लगातार चर्चा में बना हुआ क्वेश्चन है दोस्तों। विकल्प देखते हैं हम लोग। ए नंबर है तीसरा, बी है दूसरा, सी है चौथा और डी है पहला। तो हमारा सही आंसर क्या होगा दोस्तों? भारत विदेशी मुद्रा भंडार धारक सूची में किस स्थान पर आ गया है? तो हमारा आंसर होगा दोस्तों तीसरे स्थान पर, यानी विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। थोड़ा और इसके बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट देखेंगे, ध्यान से देखिएगा दोस्तों। नोट, विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में भारत अब विश्व में तीसरे स्थान पर आ गया है। पहले और दूसरे स्थान पर क्रमशः दोस्तों चीन व जापान है, यानी पहले पे चीन, दूसरे पे जापान और तीसरे पे हमारा देश भारत। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग थर्टी नंबर क्वेश्चन।
क्वेश्चन है दोस्तों, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भागीरथी पर्यटक आवास गृह का लोकार्पण कहाँ किया? उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भागीरथी पर्यटक आवास गृह का लोकार्पण कहाँ किया? ए नंबर है हरिद्वार पाँच मई 2022, बी नंबर है वाराणसी पाँच मई 2022, सी नंबर है गोरखपुर पाँच मई 2022 और डी नंबर है लखनऊ पाँच मई 2022। तो हमारा आंसर होगा दोस्तों हरिद्वार पाँच मई 2022, जहाँ पे दोस्तों उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा भागीरथी पर्यटक आवास गृह का लोकार्पण किया गया है। नेक्स्ट देखेंगे फोर्टी नंबर क्वेश्चंस, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम बतानी दोस्तों 2022 में। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम जो कि हमारा थंबनेल का भी क्वेश्चन है। ए नंबर विकल्प है मानवता के लिए व्यवहार, बी नंबर विकल्प है मानवता के लिए योग, सी नंबर है योग जीवन के लिए लाभकारी है और डी नंबर है योग हमारा लक्ष्य है। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 की थीम थी मानवता के लिए योग, यानी विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, स्विच दिल्ली अभियान का संबंध बताना है फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन में। स्विच दिल्ली अभियान का संबंध, ए नंबर है ऑनलाइन शिक्षा से, बी है रोजगार से, सी है स्वास्थ्य से और डी है इलेक्ट्रिक वाहन से। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों स्विच दिल्ली अभियान का संबंध है इलेक्ट्रिक वाहन से, यानी विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। तो ये थे दोस्तों फिफ्टीन महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के प्रश्न जिसे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किया होगा। तो इसी तरह के वीडियोस के लिए दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें व चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम अपने अगले टेस्ट सीरीज के साथ। Thanks for watching.